आज रजना कोशल राइटिंग स्किल में हम दूसरा टोपिक कहानी लेखन पढ़ने जा रहे हैं जैसा कि मैंने बताया था कि राइटिंग स्किल में कहानी लेखन, पत्र लेखन, निमंद लेखन, वृतांत लेखन, डाइरी लेखन ये सब भी आते हैं आज का हमारा टोपिक है कहानी लेखन कहानी क्या होती है कहानी पुरानी गटनाओं का रोचक तरीके से वर्णन करना कहानी होती है कहानी की कथावस्तु जीवन से जूड़ी हो सकती है देवी देवताओं से जूड़ी हो सकती है बूत प्रेश से जूड़ी हो सकती है परियों से जूड़ी हो सकती है या राजा रानी की हो सकती है या फिर कालपनिक भी हो सकती है कहानी के प्रमुक अंग क्या-क्या होते हैं कथावस्तु होती है कथावस्तु का मतलब यह है कि उसमें एक दो या चार पात्र होते हैं और उन से समंदित कहानी होती है फिर उद्देश से उसका कुछ न कुछ होता है उद्देश से ऐसा होना चाहिए कि सामने वाले को उससे सिख्ष्या मिले फिर कतोब कतन मतलब जो उसमें पात्र होते हैं करेक्टर होते हैं वो उनका समवाद उनकी बातचीत ऐसी होनी चाहिए जो लिखते समय आपको किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए और आपकी एक्जाम में किस तरह से आप पूरे के पूरे माक्स कहानी लिखने के बाद ला सकते हो। चलिए सबसे पहले कहानी लिखते समय कौन सी बातों को ध्यान में रखना चाहिए यह हम देखते हैं। देखो, सबसे पहले जो रूप रेखा कहानी के पांस प्रकार हो सकते हैं, रूप रेखा के अधार पर हो सकती है रूप रेखा मतलब सब्द दिये रहेंगे, कोई-कोई सब्द उनको देखते हुए उनसे वाक्य बनाना है और फिर कहानी लिखनी है फिर चित्र के अधार पर कहानी हो सकती है कि कुछ चित्र दे दिये और आप उन चित्रों को समझो ध्यान से उनसे समंदित कहानी बनाओ फिर कुछ मुहावरे या सूवचन हो सकते हैं उससे समंदित कहानी बनाने को बोल सकते हैं आपको तो इस तरह से कहानी के अलग-अलग मुद्दे हो सकते हैं संकेत हो सकते हैं चित्र हो सकते हैं और या फिर चार सब्द आपको दे दें कि इन सब्दों के आदार पर कहानी को मिल जाए उसको कहानी को पूरा करो इस तरह से भी पर्षन एक्जाम में आता है लेकिन ज्यादा तर क्या आता है कि रूप रेखा क्या दार पर कहानी लिखो रूप रेखा कैसे एक सब दे दिया एक राजा बाजार जाना वहां एक किसान से मिलना इस तरह से फिर उन एक-ए इस तरह के कहानी एक्जाम में पूछी जाती है लेकिन कहानी लिखते समय किन-किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए यह मैं आपको बताने जारी हूँ दे गई रूप रेखा तो संकेतों के आदार पर कहानी का विस्तार करें जो रूप रेखा दे गई है जो सब्द दिये गए हैं उनके आदार पर आपको कहानी का विस्तार करना है कहनी में विभिन गटनाओं प्रसंगों को संतुलित विस्तार दें, किसी प्रसंग को न अत्यन संसित लिखें और अनावसेक रूप से विस्तृत लिखें तो कोई भी जो आपको टाइटल दिया गया है या मुद्दे दिये गए हैं, सब्द दिये गए हैं, उनको बढ़ा चड़ा कर आपको नहीं लिखना है कहनी की बासा एकदम शरल होनी चाहिए, एक निश्चित परवा होना चाहिए उसका कहनी का आरंब आकर्शक होना चाहिए कहनी का आरंब अगर आप आकर्शक करोगे तो पढ़ने वाले का मन बढ़ेगा और आपकी पूरी कहनी वो ध्यानफूरवक पढ़ेगा और सुनेगा ताकि पाठक का मन उसे पढ़ने में रम जाए कहानी की भासा सरल स्वाभाविक प्रवाव मही होनी चाहिए उसमें क्लिष्ट सब्द मतलब कठीन सब्दों का प्रियोग नहीं करना चाहिए कहानी को उप्युक्त आकर्शक शिर्षक देना चाहिए उसका टाइटल ऐसा होना चाहिए कि टाइटल पढ़ते ही मन करें कि कहानी पढ़नी चाहिए और कहानी का अंत सहर डंग से होना चाहिए तो ये कहानी लिखते समय इन बातों का ध्यान रखना है आपको फिर देखो यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि कहानी रोचक और स्व कहानी का एक अच्छा सिर्षक भी देना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों सबसे ज्यादा एकजाम में रूप रेखा के आदार पर कहानी पूछी जाती है। इसलिए मैंने आज का पर्षनल लिया है कि निमन लिखित प्रतेक रूप रेखा के आदार पर कहानी लिखिए। आपको मैं बताने जा रही हूँ कि रूप रेखा के आदार पर कहानी आती है तो उसको किस तरह से लिखना है। कहानी की रूप रेखा बिखरे हुए मोतियों की तरह होती है जिने चुन-चुन कर उचित इस्थान पर रखकर सुन्दर, सरल, सुद्ध और लेवाली माला बनानी पड़ती है अर्थात कहानी लिखने का अभ्यास करना ही कहानी लेखन है सबसे पहले चात्र क्या करेंगे पर्षन पत्र में दी गई कहानी की रूप रेखा को ध्यान पूर्वक पड़ेंगे की रूप रेखा क्या दी हुई है ठीक है फिर उसके बाद में कहानी का मुख्य विशे क्या है इसका उद्धे से आपको ध्यान में रखना है शुरू से अं तक कहानी लिखनी चाहिए, कहानी का प्रारम और विकास एक करम बद तरीके से आपको करना चाहिए, अर्थार्थ पड़ते गड़ना को एक दुसरे से जोड़ना है, जिससे कहानी अर्थ पूर्ण लगे, कई-कई विद्यार्थी क्या करते हैं, जैसे बीच के ये डेश को रि ध्यान देना है, कि इनका एक सार्थक वाक्य बनाना है, और दूसरा वाक्य जो दूसरे सब्द से बनाओगी, वो पहले वाक्य से जूड़ा हुआ होना चाहिए, तब ही हुए कहानी करमबद और रोचक लगेगी, चलिए आज की कहानी देखते हैं, एक राजा, लड़ाई म हारना, सत्रू का भै, गुफा में छिपना, छत पर मकडी का पारबार चड़ना, गिरना, अंत में सफलता, राजा के मन में साहस का संचार, फिर से चड़ाई करना और जीतना, तो इस तरह से देखो कुछ मुद्दे दिये हैं, कुछ संकेत दिये हैं, और उन संकेत को आपको दिमाग में रखते हुए एक कहानी बनानी है, तो ये दो तिन बार आपको एकजाम के टाइम पर दो तिन बार इस रूप्रेखा को पढ़ लेना है, ताकि आपके दिमाग में तुरंत ये आजाए कि इसका उचित शिर्षक क्या दूँ, ये रूप्रेखा आपने देख ली, अब आप सोचिए कि इसका शिर्षक क्या देना चाहिए, तो एक राजा होता है, वो लड़ाई में हार जाता है, फिर उसको आमेशा सत्रू का भैस अताता है, फिर वो गुफा में छिप जाता है, और बहुत दिन तक छिपा रहता है, फिर वो देखता है कि वहाँ पर छत प वैं भी दिमाग में यह सोचता है कि जब मकडी सफलता पा सकती है तो मैं भी सफलता पा सकता हूं लेकिन कैसे प्रिया से प्रियतन से तो इसका सिर्षक आप क्या देंगे प्रियतन से सफलता ठीक है तो इस तरह से आपको सिर्षक मिल जाएगा उसका जैसे आप रूपने का प वै था तो बहुत प्राकर्मी, तो हमने रूप रेखा देखी थी ना, एक राजा का होना, लडाई में हारना, एक राजा का लडाई में हारना, तो इस तरह से एक ही संकेत में दो वाक्य चिपे हुए थे, हमने उसको विस्तार दिया, हमने उसको बढ़ाया, तो हमने उसका रा तो वह प्राकर्मी था मतलब लडाई में हारने के पिछे कुछ न कुछ तो कारण रहा होगा ना तो वह भी हमें दिमाग में उसको भी लेकर इस वाक्य से जोड़ना है तो इस तरह से वाक्य का विस्तार करना है कानी का विस्तार करना है तो वह प्राकर्मी था पर उसके पास ज्यादा सेना नहीं थी पड़ोसी राजा को उसकी इसकमजोरी का पता लग गया और उसने उस पर हमला बोल दिया अब रूपरे का क्या थी राजा का लड़ाई में हारना तो हारेगा तब भी न जब कोई दूसरा सत्रू उस पर आकरमन करेगा तो हमें राजा का भी परीचे देना है हमें सत्रू का भी परीचे देना है तो इस तरह से हमारी कानी आगे से आगे बढ़ती जाएगी फिर हमला बोल दिया गमासा लड़ाई में सेर्शिंग हार गया उसे अपने राजपाट से हाथ दोना पड़ा फिर देखो आगे पराजित राजा शेर्शिंग भाग कर जंगल में पहुंचा और गुफा में छिप गया वह उस गुफा में निरास होकर बैठा था क्यों उसकी द्रिष्टी एक मकडी पर पड़ी तो पहले पैराग्राफ में तो हमने सिरफ राजा का परीचे दिया और वह हार गया ये परीचे दिया दूसरे पैराग्राफ में र सामने वाले का मन पका》 और आपको पूरे अंक मिलेंगे प्राजित राजा सेर्शिंग भाग कर जंगल में पहुंचा और एक गुफा में की विप गया कि उसकी दृष्टी एक मकडी पर पड़ी वह मकडी कुफा की दिवार पर चड़ती और गिर पड़ती थी मकडी कुफा की छत पर पहुंचना चाहती थी बार बार गिरने पर भी मकडी ने हिमत नहीं हारी वह उपर चड़ने का प्रियतन करती रही आखिर उसका प्रियतन सफल हुआ और वच्छत पर चड़ गई अब आगे बढ़ते हैं तीसरे पैराग्राफ की ओर तीसरे पैराग्राफ में देखो यह देखकर सेर्शिंग निराशा और चिंत्या छोड़कर खड़ा हो गया तो राजा के मन चेंज हो गया उसमें बताया था ना राजा का मन बदलना तो पूरी सकती से सत्रू राजा पर चड़ाई कर दी मतलब उसने अपने दुस्मन पर हमला बोल दिया सेर्शिंग ने बड़ी वीरता से लड़ाई की और सत्रू पर विजे पाई सेर्शिंग को अपना राज्य तो मिला सत्रू के राज्य पर भी उसका अधिकार हो गया तो इस भी लिखना जरूरी होता है, तो ये देखों सीख, सीख ये मिलती है कि छोटे-छोटे जीवों से भी हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, ने सफलता से निरास्त न होकर प्रियतना जारी रखने से ही अन्त में सफलता मिलती है, या फिर सिर्शक ऐसे भी तेज सकते हैं, कि बार-बा जो आपकी लिए ग्रहब कारी है इसको complete करना आपको जैसा की मैंने रूप रेखा क्याधार पर आपको समझाया कि किस त ve से कहानी लिखनी चाहिए रूपरे का क्यादा पर तीन चार पैराग्राफ में होनी चाहिए कहानी सरल होनी चाहिए सहज होनी चाहिए उससे कोई न कोई कोई शिक्षा जरूर मिलनी चाहिए और कम से कम तीन या चार पैराग्राफ में कहानी को पूरा करें करमबत तरीके से लिखें धन्यवाद मेरे विद्यार्थी मित्रो यह जो कहानी दी जा रही है इसको आप जरूर कम्प्रिट करेंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं नहीं धन्यवाद